Hello guys, welcome to my class. My name is Aarti Keshari and you are watching me on vidyasaa. Guys, मेरी पिछली वीडियो में मैंने आपसे बोला था कि अगर आपको Calculation Speed Booster सीरीज़ का पार्ट टू चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, और आपकी ही डिमांड पर मैं लेकर के आ गई हूँ उस सीरीज़ की पार्ट टू विथ कॉन्सेप्ट, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है और आपके Calculation स्पीड को गारंटीड फास्ट करने वाली है। और हाँ, अगर आपने Calculation Speed Boosters का पार्ट वन ना देखा हो तो अभी देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें ताकि मैथ्स की ढेरों short tricks सीख करके आप अपने Calculation स्पीड को फास्ट कर सकें और अपना कीमती समय बचा सकें। मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दें। गाइज, आज की वीडियो में आप short tricks तो सीखेंगे ही, साथ ही साथ आप उनके पीछे का कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे और आप ये भी सीखेंगे कि हम उन्हें क्यों यूज़ करते हैं। तो चलिए बिना कोई देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं calculation speed boosters with concept. Guys, हमारी आज की वीडियो की फर्स्ट ट्रिक है नंबर 25 के लिए। तो अगर आपको किसी नंबर का 25 से मल्टीप्लाई करना हो तो उसे ईजिली कैसे करेंगे उसका तरीका आज आप सीखेंगे। तो चलिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पर मैं एक नंबर ले लेती हूँ 79, इसका मल्टीप्लाई हमें करना है 25 से। तो हम 79 का 25 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं 25 की टेबल बहुत से लोगों को लर्न नहीं होती है और उससे मल्टीप्लाई करना भी थोड़ा टफ होता है। तो इसको इजी करने के लिए हम क्या करेंगे, 25 से 79 का मल्टीप्लाई न करके 79 के आगे दो ज़ीरो लगा लेंगे और फिर उसको हम 4 से डिवाइड कर लेंगे। तो 4 से डिवाइड करने पे आ जाएगा चार एकम चार बचे तीन उनतालीस, चार नवाए छत्तीस बचे तीन तीस, चार सते अट्ठाईस बचे दो बीस, चार पंचे बीस, और ये आ गया हमारा आंसर। एक और नंबर लेकर के देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर मैं नंबर ले लेती हूँ 234, इसका हमें करना है मल्टीप्लाई 25 से। तो हम 25 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे बल्कि 234 के आगे दो ज़ीरो लगाएंगे और इसको डिवाइड कर देंगे 4 से। 4 से डिवाइड करने पे क्या आ जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी बचे तीन चौंतीस, चार अट्ठे बत्तीस बचे दो बीस, चार पंचे बीस और जीरो, और ये आ गया हमारा आंसर। तो गाइज ये ट्रिक कैसे वर्क करती है अब मैं आपको ये सिखाती हूँ। जैसे हमको किसी नंबर को मल्टीप्लाई करना है 25 से, तो 25 को हम 100 बाई फोर भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। अगर हम 4 से 100 को काटेंगे तो क्या आएगा, 25 ही आएगा। तो हमने यहाँ पर बस यही किया है कि 79 को 25 से मल्टीप्लाई न करके हमने इस 100 बाई फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि 100 से मल्टीप्लाई किया तो दो ज़ीरो यहाँ पर लग गए और 4 से फिर उसको डिवाइड कर दिया। तो बस यही मेथड यूज़ करके हम अपना आंसर ले आते हैं। चलिए कुछ और बड़े नंबर्स के साथ हम इस ट्रिक को यूज़ करके देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर मैं नंबर ले लेती हूँ 4175, इसका हमें करना है मल्टीप्लाई 25 से। तो हम क्या करेंगे, 4175 के आगे सिंपली बस दो ज़ीरो लगाएंगे और फिर इसका डिवीज़न कर देंगे 4 से। चार एक कम हो जाता है चार, यहाँ पर है एक, एक चार से छोटा है तो हम एक और डिजिट लेंगे जीरो लगा करके, तो सत्रह, चार चौक सोलह, फिर बचेगा एक पंद्रह, चार तिया बारह, फिर बचेगा तीन तीस, चार सत्ते अट्ठाईस और फिर बचेगा दो बीस, चार पंचे बीस, और ये आ गया हमारा आंसर। एक और बड़ा नंबर ले लेते हैं नाइन एट टू फोर, इसका मल्टीप्लाई करना है हमें ट्वेंटी फाइव से, तो हम क्या करेंगे नाइन एट टू फोर के आगे दो ज़ीरो लगाया और ये इसको डिवाइड किया फोर से, तो चार दूनी आठ, बचा एक अठारह, चार चौक सोलह, बचा दो बाईस, चार पंचे बीस, बचा दो चौबीस, चार छंग चौबीस, और ये आया दो ज़ीरो, और ये हो गया हमारा आंसर। तो गाइस इस ट्रिक से 25 से मल्टीप्लाई करना किसी भी नंबर में बहुत ही आसान हो जाता है, चाहे नंबर कैसा भी हो, इवन हो या ऑड हो, दो डिजिट का हो, तीन डिजिट का हो या चार या पाँच, कितने भी डिजिट का हो। तो अगर आपको किसी भी नंबर का 25 से मल्टीप्लाई करना हो तो बस आप उसके आगे दो ज़ीरो लगा लें, चाहे वो नंबर इवन हो या ऑड, और फिर उसको चार से डिवाइड कर लें और आपका आंसर आ जाएगा। तो गाइस 25 से मल्टीप्लाई करने की ट्रिक तो आपने सीख ही ली, अब 25 से डिवीज़न करने की भी शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं। इसमें आपको मल्टीप्लाई का जस्ट उल्टा करना है। वहाँ पर हम फोर से डिवाइड करते थे, यहाँ पर हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी जब भी हमें मल्टीप्लिकेशन करना हो पच्चीस से तो हम फोर से डिवीज़न कर देंगे, और जब हमें पच्चीस से डिवीज़न करना हो तो हम फोर से मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। बहुत ही ईजी है। आइए एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर नंबर ले लिया 98। अब अगर इसे हमें 25 से डिवाइड करना है तो जैसा मैंने अभी आपको बताया कि हम 25 से डिवाइड नहीं करेंगे, बल्कि हम क्या करेंगे, 25 से डिवाइड ना करके 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए अब इस नंबर को हम 4 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो अगर हम 98 को 4 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस के दो हासिल लगे तीन, चार नौ छत्तीस और तीन उनतालीस। और अब आपको बस इस ट्रिक में ये ध्यान देना है कि चार से मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी हमारा आंसर आएगा उसमें हम पीछे से दो डिजिट को छोड़ते हुए एक डेसिमल लगा देंगे और ये हो जाएगा हमारा आंसर। गाइस इस ट्रिक में भी सेम कॉन्सेप्ट वर्क करता है कि अगर हमें किसी नंबर को 25 से डिवाइड करना है तो हम उस नंबर को 25 से डिवाइड न करके 4 बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक नया नंबर आ जाएगा, और जब हम उस नंबर को 100 से डिवाइड करेंगे तो पीछे से दो डिजिट छोड़ करके एक डेसिमल लग जाएगा। तो चलिए और एक एग्जांपल लेकर के आपको दिखाती हूँ जिससे आपको ये ट्रिक और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। जैसे यहाँ पर मैंने नंबर ले लिया है 567, इसको हमें डिवाइड करना है 25 से। तो हम क्या करेंगे, बस सिंपली हम 567 को 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा चार से अट्ठाईस का आठ हासिल लगे दो, चार छः चौबीस और दो छब्बीस के छः हासिल लगे दो, चार पंचे बीस और दो बाईस। और अब हमें पीछे से दो डिजिट देखते हुए डैशमल लगा देना है और ये हमारा आंसर आ गया है। जी हाँ गाइस, आंसर आ चुका है। तो चलिए और भी बड़े नंबर्स के साथ इस ट्रिक को यूज़ करके दिखाती हूँ। जैसे यहाँ पर हम नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए सिक्स सेवन फोर फोर, इसको हमें करना है डिवाइड ट्वेंटी फाइव से। तो अभी हमें क्या करना है, सिक्स सेवन फोर फोर को हमें फोर से मल्टीप्लाई कर लेना है। फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार चौक सोलह के छः हासिल लगे एक, चार चौक सोलह एक सत्रह के सात हासिल लगे एक, चार सत्ते अट्ठाईस और एक उनतीस के नौ हासिल लगे दो, चार छः चौबीस और दो छब्बीस। अब पीछे से दो डिजिट्स छोड़ते हुए हमने एक डेसिमल लगा लिया और ये आ गया हमारा आंसर।
एक और बड़ा एग्जाम्पल लेकर के देख लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पर नंबर ले लेती हूँ वन फोर फाइव टू थ्री, इसको हमें डिवाइड करना है 25 से, तो हम इसको 25 से डिवाइड नहीं करेंगे बल्कि 1 4 5 2 3 को हम 4 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो हमारा नंबर क्या आ जाएगा यहाँ पर, चार तीन बारह के दो, हासिल लगे एक, चार दूनी आठ और एक नौ, चार पंचे बीस के जीरो, हासिल लगे दो, चार चौक सोलह, दो अठारह के आठ, हासिल लगे एक, चार एकम चार और एक पाँच। अब पीछे से दो डिजिट छोड़ते हुए हमने ये डेसिमल लगाया और ये हो गया हमारा आंसर। आई होप गाइज आप इस ट्रिक को अच्छी तरीके से समझ ही गए होंगे। तो इस ट्रिक में आपको क्या करना है कि बस किसी भी नंबर को 25 से डिवाइड न करके बल्कि उसको 4 से मल्टीप्लाई करना है और पीछे से दो डिजिट छोड़ते हुए आंसर में आपको डेसिमल लगा देना है और बड़ी ही ईजिली आपका आंसर आ जाएगा। तो गाइज आज की नेक्स्ट ट्रिक है हमारी सीरीज़ ऑफ नाइन के लिए। नाइन की सीरीज़ जैसे कि आप यहाँ देख ही रहे हैं ninety nine, nine hundred ninety nine, nine thousand nine hundred ninety nine, ये सभी नाइन की सीरीज होती हैं। तो इनका मल्टीप्लाई अगर आपको वन से लेकर के नाइन तक के नंबर से करना हो, यानी कि किसी एक डिजिट के नंबर से, वन से लेकर के नाइन तक के डिजिट तो एक ही नंबर के होते हैं, तो बिना मल्टीप्लाई किए आप उसे कैसे बड़े ही ईजी वे में कर सकते हैं, आज आप ये सीखेंगे। आपको क्या करना है कि नाइन का इस नंबर से मल्टीप्लाई कर लेना है। तो नाइन नाइन का क्या हो जाएगा एट्टी वन, उसको आप स्प्लिट करके लिख लें ऐसे एट्टी वन दूर दूर, और फिर आपके पास जितने भी नाइन बचे हों, यहाँ पर एक नाइन बचा है तो बस उसी को बीच में रख दें और ये आ गया हमारा आंसर। जी हाँ गाइस, आंसर आ चुका है। तो देखा गाइस बड़ा ही इजी है। जैसे यहाँ पर हमें फोर से मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पर क्या हो जाएगा नौ चौक छत्तीस, छत्तीस को हम स्प्लिट करके लिख लेंगे, ये लिखा छत्तीस और यहाँ पर कितने नाइन बचे हैं दो, तो इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे नाइन्टी नाइन और ये हो गया हमारा आंसर। और अब अगले नंबर को हमें सेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो नौ सत्ते क्या हो जाता है, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ को हम स्प्लिट करके लिखेंगे और बीच में जितने भी नाइन बचे हुए हैं यानी कि तीन नाइन, उसको हम लिख लेंगे और ये आ गया हमारा आंसर। इसी तरह यहाँ भी लिखेंगे, यहाँ पर नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू और कितने नाइन बचे हैं यहाँ पर चार, उन्हें हम यहाँ पर लिख लेंगे नाइन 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 और ये आ जाएगा हमारा आंसर। अब अगले नंबर को टू से मल्टीप्लाई करना है, टू से मल्टीप्लाई करने पर होता है नाइन टू ज़ा एटीन, ये लिखा है एटीन स्प्लिट करके बीच में हम लिखेंगे triple nine one two three और ये आ गया हमारा आंसर। इसी तरह अगले नंबर का मल्टीप्लाई करना है सिक्स से, नाइन सिक्स जा हो जाता है फिफ्टी फोर, फाइव और फोर को हम अलग अलग लिखेंगे और ये जो बचा हुआ एक नाइन है इसे हम बीच में लिख लेंगे और ये आ गया हमारा आंसर। इसी तरह अगर नाइन की सीरीज का मल्टीप्लाई करना है थ्री से, तो नाइन थ्री जा होता है ट्वेंटी सेवन, टू और सेवन को पहले हम स्प्लिट करके लिख लेंगे, फिर यहाँ पर चार नाइन बचे हैं उन्हें हम टू और सेवन के बीच में लिख लेंगे और ये आ गया हमारा आंसर। इसी तरह नाइन फाइव जा होता है फोर्टी फाइव, उसे हमने स्प्लिट करके लिखा और ये बचा हुआ दो नाइन हमने उसके बीच में लिखा नाइन नाइन और ये आ गया हमारा आंसर। तो देखा गाइस, नाइन की सीरीज के साथ वन से लेकर के नाइन तक के नंबर से मल्टीप्लाई करना बड़ा ही ईजी हो जाता है इस ट्रिक से।
अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक तो बनता है। गाइस, इस वीडियो पर मैं एम रखती हूँ 1000 लाइक्स का। अगर आपने 1000 लाइक्स दी तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट ज़रूर लेकर आऊँगी। गाइस, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मेंशन करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर ना पसंद आई हो तो डिसलाइक कर दें, लेकिन अपना फीडबैक देकर ज़रूर जाएं। अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में कुछ नई short tricks के साथ। जय हिंद।